कोरोना एक जानलेवा बीमारी है, पर टीकाकरण द्वारा इसे रोका जा सकता है। वैज्ञानिकों के अनुसार टीकाकरण से आपके कोरोना वायरस रोग से पीड़ित होने की संभावना कम हो जाएगी। टीका आपको, आपके परिवार और समुदायों को कोरोना वायरस से बचने में मदद करेगा। यह आपके शरीर को इस रोग के खिलाफ लड़ने की ताकत प्रदान करता है, जिससे यदि कोरोना वायरस से आपका संक्रमण होता भी है तो भी वह आपके लिए घातक नहीं हो सकता। टीकाकरण एकदम सुरक्षित है। टीकाकरण के बाद आपको हल्का बुखार या दर्द आदि हो सकता है। ये टीकाकरण के कुछ सामान्य असर हैं जो अन्य टीकों से भी होते हैं और इसमें चिंता की कोई बात नहीं। 18 वर्ष से ऊपर सभी महिलाओं, पुरुषों, युवक और युवतियों और बुजुर्गों को टीकाकरण अवश्य कराना चाहिए। पहली मई 2021 से 18 वर्ष से अधिक आयु के लिए टीकाकरण शुरू हो रहा है। आप अपना पंजीकरण 28 अप्रैल से CoWIN website www.cowin.gov.in पर या आरोग्य सेतु ऐप के माध्यम से कर सकती हैं। कोविन website पर जाएं और रजिस्टर या साइन इन पर क्लिक करें। अपना मोबाइल नंबर जोड़ें और गेट OTP पर क्लिक करें। मोबाइल पर प्राप्त OTP अंक टाइप करें और वेरीफाई पर क्लिक करें। फोटो पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड या PAN card, voter ID, driving licence में से किसी एक का भी नंबर भर दें। ध्यान रखें कि टीकाकरण के दिन आपको इसी पहचान पत्र को साथ ले जाना है। नाम, लिंग और जन्म का वर्ष भरें, फिर रजिस्टर पर क्लिक करें। इसके बाद अपना पिन कोड डालकर या अपने राज्य व जिले का नाम चुनकर दिनांक अनुसार आपको अपने आसपास के टीकाकरण केंद्रों की सूची दिखेगी। इस पर क्लिक करते ही आपको समय निर्धारित करने का विकल्प मिलेगा, उसे चुनें। टीकाकरण के लिए निर्धारित दिन और समय पर अवश्य जाएं। गर्भवती महिलाएं, स्तनपान कराने वाली महिलाएं, किसी दवा आदि के प्रति असामान्य दिक्कत होने वाले लोग यह टीका ना लगाएं।
पहले से मौजूद बीमारी जैसे मधुमेह, हृदय रोग या अन्य परिस्थिति से जूझने वालों के लिए कोरोना रोग से संक्रमण अधिक घातक हो सकता है। वे डॉक्टर की सलाह से अपना टीकाकरण कराएं और अवश्य कराएं। आप मासिक धर्म के दौरान Covid-19 का टीका ले सकती हैं। यदि आप कोविड रोगी हैं या कोविड इलाज में आपको एंटीबॉडी या प्लाज्मा दिया गया हो तो ठीक होने के बाद डॉक्टर के सलाह के अनुसार आपका टीकाकरण किया जाना चाहिए। Covid-19 के साथ संक्रमण के पिछले इतिहास के बावजूद Covid-19 वैक्सीन के पूरे दो टीके लगवाना जरूरी है। टीकाकरण के निर्धारित दो डोज जरूर लगवाएं। दोनों डोज में कुछ सप्ताह की दूरी रहेगी, लेकिन दूसरे डोज के लिए फिर से पंजीकरण करने की आवश्यकता नहीं है। पहला टीका लगाते समय वहां मौजूद स्वास्थ्य कार्यकर्ता से यह जानकारी लेकर रखें कि दूसरा डोज किस दिनांक को लगवाना चाहिए। भारत में आज दो तरह के टीके लगाए जा रहे हैं, Covishield और Covaxin. ये दोनों टीके ही सुरक्षित और असरदार हैं। ध्यान रखें कि आप पहला डोज जिस टीके का लगवा रहे हैं, दूसरा डोज भी उसी टीके का लगवाएं। कई राज्यों में सरकारी सेंटर में ये दोनों प्रकार के टीके मुफ्त में लगवाए जा रहे हैं। टीकाकरण के बाद भी पहले की तरह सावधानी बरतनी जरूरी है। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए आओ हम सब हाथ धोएं, मास्क पहनें और औरों से दो गज की दूरी निभाएं। हम सुरक्षित तो देश सुरक्षित। अधिक जानकारी के लिए सेवा कार्यकर्ता से संपर्क करें।